दोस्तों BigBossOttSeason2 के घर में बातें चल रही है तुनिशा केस को लेकर और ये बात शुरू होती है पूजा भट्ट की तरफ से। पूजा भट्ट कहती है कि मैंने जब आपको प्रोमो में देखा तो मुझे वो मीडिया कॉन्फ्रेंस याद आ गया, क्योंकि इससे पहले ना आपके भाई को जानती थी ना ही उस लड़की को। वो उस मीडिया कॉन्फ्रेंस में आप जैसे आपके फैमिली के साथ खड़े थे, डिफेंड कर रहे थे, ये देखकर मुझे लगा हाँ ये लड़की बहुत अच्छी है। और फलक नाज भी ओवर एक्टिंग करने लग जाती है और बोलती है कि उस वक्त हमारी फैमिली जिस दौर से गुजर रही थी वो दौर बहुत खराब था। पब्लिक कहती है कर्मा कर्मा, लेकिन हाँ सच में कर्मा की ही जीत होती है। मुझे अब किसी से भी इमोशनल अटैचमेंट करने का बहुत ज्यादा डर लगता है। क्या हम किसी को डॉक्टर भी सजेस्ट नहीं कर सकते हैं? ये कैसा जमाना आ गया है, जमाना कितना खराब आ गया है। ऐसे दोनों मिलकर बातें कर रही होती है और फलकनाज रोने लग जाती है। लेकिन सच में तुनिशा बहुत अच्छी लड़की थी, इतनी मासूम बच्ची के साथ में क्या हो गया कुछ समझ में ही नहीं आया। और दोस्तों इसके बाद में फलकनाज कहती है कि मेरा छोटा भाई जो मेंटली थोड़ा एबनॉर्मल है वो हमेशा मेरे भाई को याद करते रहता था और बोलता था कब आएंगे कब आएंगे, और ऐसे कॉल का इशारा। क्या सच में जेल के अंदर मोबाइल यूज किया जाता है? ये जैसे बता रही थी तो सच में क्या इनके फोन पर बातें होती थी? लेकिन पता नहीं इस पर पूजा भट्ट कहती है कि मेरी फैमिली भी इस दौर से गुजरी थी, हमने भी ये फेस किया है, मैं आपका दर्द समझ सकती हूँ, लेकिन जिसकी बच्ची गई उनका दर्द वो ही समझ सकते हैं। इसके बाद में दोस्तों पूजा भट्ट उनसे कहती है कि आप रिलैक्स हो जाइए, आप रोइए मत। और फलक नाज की भी एक्टिंग चल रही होती है। बाकी सभी बोलते हैं, बोले कि अब ये बिग बॉस के घर में जाकर पॉलिश लगाएगी, पॉलिश लगाएगी, लेकिन मैं क्यों पॉलिश करूं, हमारा जो था सच वो सामने आ गया। ऐसी बातें चल रही हैं। आप सभी को वीडियो अच्छी लगी तो ज़रूर लाइक करना एंड चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। Thank you.